Hello friends, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में हम chapter the sound of music पढ़ेंगे। इसका फर्स्ट पार्ट है Evelyn Glennie listens to sound without hearing it. इसका क्या मतलब है, पहले तो आप चैप्टर का मतलब समझिए। चैप्टर का नेम है द Sound of Muusic, गाने की ध्वनि। इसमें या हम लोग सारी बातें ध्वनि यानी म्यूज़िक के रिलेटेड हैं। इसमें हमारे पास दो केस हैं, एक एवलिन जेलेनी का, एक आगे जो पार्ट आएगा वो उस्ताद बिस्मिल्लाह खान के ऊपर बेस्ड होगा, यानी एक फॉरेनर एक इंडियन। सो एवलिन जेलेनी ऐसी थी, ये डेफ थी, सुन नहीं सकती थी, लेकिन फिर भी ये काफ़ी फेमस परकुशनिस्ट थी। अब परकुशनिस्ट का क्या मतलब होता है? परकुशनिस्ट का मतलब होता है जो ये ड्रम होता है, कोई जो म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट है लाइक जाइलोफोन, इन लोग इनका तो जो मेन है वो एक ड्रम है, जाइलोफोन है, यही है। तो इसमें बहुत बहुत अच्छा बजाती थी। अब देखिए कितना मुश्किल होता है किसी डेफ पर्सन के लिए म्यूज़िक बजाना और उसके नोट्स अच्छे से प्रिपेयर करना कि यहीं ऐसी आवाज़ आनी है, यहाँ ऐसे आवाज़ लेनी है, तो सोचिए कितना मुश्किल है। तो इस पार्ट में हम इनके स्ट्रगल के बारे में सीखेंगे, सॉरी पढ़ेंगे कि किसने इनके, इनका बचपन से ही म्यूज़िक के प्रति काफ़ी अपना लगाव रहा था, लेकिन कोई भी इनके जो स्ट्रगल था उसे नहीं देखता था, यानी कोई भी इतना गौर से नहीं देखता था कि छोड़ो ये तो वैसे भी डेफ है, ये कैसे कर पाएगी, तो कोई देखता नहीं था इन्हें। लेकिन रॉन फॉब है, हाँ आई थिंक रॉन फॉब है, वो काफ़ी, वो भी काफ़ी फेमस परकुशनिस्ट हैं। केवल वही हैं जिन्होंने एवलिन जेलेनी का स्ट्रगल देखा था कि ये हाँ ये लड़की कर सकती है कुछ, यानी केवल वही थे जिन्होंने इनके स्ट्रगल को पहचाना था। तो चलिए अब हम अपना लेसन स्टार्ट करते हैं। रॉन फॉब्स ही हैं उनका नाम, हाँ, जिन्होंने एवलिन जेलेनी के बारे में मतलब उनका जो स्ट्रगल था उसे समझा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले हम बिफोर यू रीड पढ़ते हैं, क्योंकि इसमें खुद ही लिखा है बिफोर यू रीड, पढ़ने से पहले। God may have taken her hearing, but he has uh, given her back something extraordinary. God ने उससे, उस कौन, हर कौन, एवलिन। गॉड ने एवलिन से कुछ छी, उसकी सुनने की शक्ति तो छीनी है, लेकिन वापस उसे क्या दिया है, कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जो नॉर्मल लोगों के पास अक्सर नहीं होता है।
What we hear, जो हम सुन सकते हैं, सुनते हैं, वो फील करती है। She feels, क्योंकि वो सुन तो सकती नहीं है तो वो कैसे पहचानती है? उसे फील करके, महसूस करके। Far more deeply than any one of us, हम लोगों से कई गुना दूर जाके, कई गुना आगे बढ़ के उसने सुनना नहीं, महसूस करी है ये चीज़ें। That is why she expresses music so beautifully, क्योंकि वो केवल सुनती नहीं है, वो दिल से महसूस करती है, महसूस करती है, समझती है, और इसी वजह से उसका जो म्यूज़िक होता है वो काफ़ी अच्छा आता है, मतलब काफ़ी अच्छा म्यूज़िक बजाती है वो। ये सेंटेंस किसने कहे हैं? ये रॉन फॉर्ब्स ने ही कहे हैं। ये आपको बाद में I think मिल जाएगा, हाँ ये आपको बाद में सेंटेंस मिल जाएगा, तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि ये किसने कहा है और क्यों कहा है। सारी बातें आपको चैप्टर के इस पार्ट, सॉरी इस पार्ट के एंड में मिल जाएंगी। तो चलिए पढ़ते हैं। Read the following account of a person who fought against a physically, physical disability and made her life a success story. अब चलिए उस पर्सन के बारे में पढ़ते हैं जिसने अपनी फिज़िकल डिसेबिलिटी को हटा के उससे उसका सामना करके अपनी लाइफ को एक सक्सेस स्टोरी में ट्रांसफॉर्म कर लिया है। तो चलिए अब अपना चैप्टर पढ़ते हैं। Rush hour crowd jostle for position on the underground train platform. बहुत भीड़ हो रही थी। देखिए जॉसल का मतलब अभी हमें दिया हुआ है पुश रफली, यानी धाव बहुत धक्का मुक्की वाली पोजीशन हो रही थी। कहाँ? अंडरग्राउंड ट्रेन प्लेटफॉर्म पर। A slight girl, slight girl का क्या मतलब है? स्लाइट यानी एक छोटी और पतली लड़की, looking younger than her seventeen years, वो सत्रह साल से भी कम उम्र की लग रही थी। वॉज नर्वस, और वो क्या थी? नर्वस थी। येट एक्साइटेड, लेकिन एक्साइटेड भी थी। As she felt the vibrations of the approaching train, क्योंकि वो वाइब्रेशंस को जो ट्रेन के आने वाली, जो जैसे ट्रेन आती तो उससे पहले जो वाइब्रेशन होती है उसे फील कर रही थी, यानी वो ट्रेन का बहुत मज़े अच्छे से इंतज़ार कर रही थी, उसका बहुत मन, वो एक्साइटेड थी कि अब ट्रेन आ रही है तो कुछ मतलब वो जाने वाली होगी कहीं, तभी वो एक्साइटेड थी। अब वो लड़की है, आपको पता चल जाएगी कौन थी। It was her first day at the prestigious Royal Academy of Music in London. वो उसका पहला दिन था, प्रेस्टीजियस, बहुत ही इम्पोर्टेंट, बहुत ही जो मुश्किल से मिलती है, रॉयल एकेडमी ऑफ म्यूज़िक। ये फ्रेंड्स आपको बहुत ध्यान रखना है कौन सी एकेडमी में जा रही थी वो, Royal Academy of Music in London, London की रॉयल एकेडमी ऑफ म्यूज़िक में वो जा रही थी। आप चाहे नेट पे भी सर्च कर लीजिए, काफ़ी अच्छी हैं ये, ये जो एकेडमी है काफ़ी अच्छी है म्यूज़िक के लिए। And daunting enough for any teenager fresh from a Scottish farm. और वो डरी डरी सी भी काफ़ी थी, काफ़ी हद तक वो डरी हुई भी थी।
जैसे कि एक टीनेजर होता है, कोई नई नई जगह जा रहा होता है तो और पढ़ने वाली जगह पर तो काफ़ी <laughs> ज़्यादा वो होता है, डर कि कैसा होगा वहाँ, क्या होगा, वही वाली फीलिंग है। क्योंकि अब वो Scottish farm, Scotland I think होगा शायद वही, तभी स्कॉटिश है। हाँ, स्कॉटिश फार्म से अब वो कहाँ जा रही हैं, कितना अंतर है, कहाँ फार्म से वो म्यूज़िक अकेडमी जा रही हैं, कौन सी, लंदन वाली royal music academy. But this aspiring music musician faced a bigger challenge than the most. She was profoundly deaf. अब लेकिन इस म्यूजिशियन के लिए, एक्स वाई एस्पिरिंग म्यूजिशियन का मतलब है a person who wants to become a musician, एक पर्सन जो म्यूजिशियन बनना चाहता है, गायक बनना चाहता है। अब इस गायक बनने चाहने वाली लड़की का सबसे बड़ा चैलेंज क्या था, सबसे बड़ी दिक्कत क्या थी, प्रॉब्लम क्या थी, क्योंकि वो पूरी तरीके से डेफ थी। डेफ का मतलब सुन नहीं सकती थी। अब ये लड़की कौन थी? Evelyn Glennie. Evelyn Glennie's lost, sorry, loss of hearing had been gradual. उनका जो ना सुनना था, उनकी ये बीमारी थी, मतलब वो सुन नहीं सकती थी। हर मदर रिमेम्बर्स नोटिसिंग, उसका मतलब आ, सुनना सुनना एक ग्रेजुअली बन गया था, नॉर्मल सी बात हो गई थी। उनकी मदर ये बात ना ऐसे पता चली थी, उनकी फ्रेंड मम्मा, उनकी जो मदर है उन्हें पता चला था कि ये अब सुन नहीं सकती मेरी लड़की, क्योंकि वो आ, कुछ ऐसा होता होगा कि वो कुछ बोल रही होंगी और वो नहीं सुन पाती होंगी, बाद में सुनती होंगी देर में, बहुत मुश्किल से, जब वो तेज़ बोलें तभी सुन पाती होंगी, क्या पता जल्दी तभी तो पता चला उन्हें। तो उनकी मदर को पता चला था सबसे पहले, फिर उसे डायग्नोज करके टेस्ट वेस्ट करके डॉक्टर ने भी कंफर्म कर दिया था कि हाँ ये डेफ है। Her mother remembers noticing something was wrong when the eight year, अब ये जो यहाँ से आएगा ना शुरू होगा सेंड, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपके आंसर्स में भी होगा। When the eight year old Evelyn was waiting to play piano, they called her name and she didn't move. I suddenly realise she hadn't heard. देखिए इसका क्या मतलब है, ये बात जो भी यहाँ से शुरू हुई है, यहाँ से उन्होंने नाम बुलाया उनका, यहाँ तक, यहाँ तक ये जो सारी बात घटना है ये किसने देखी, उनकी मदर ने नोटिस करी। जब आठ साल की एवलिन अपने पियानो बजाने के लिए इंतज़ार कर रही थी और जब उनका नाम बुलाया गया कि एवलिन अब आइए, मतलब जैसे स्टेज पे बुलाया जाता है कि अब नेक्स्ट कंटेस्टेंट ये हैं, आइए ये, ऐसे उनका नाम बुलाया गया तो वो नहीं आई। क्यों नहीं आई होंगी? तो उनकी मदर को रियलाइज़ हुआ कि वो नहीं सुन सकती है, कि उसने नहीं सुना होगा, उन्हें ये लगा नहीं सुना होगा उसने।
अब फिर लेकिन बाद में कंफर्म भी हो गया। Says is Isabel Jelani sorry Gilani. तो फिर उनकी जो मदर हैं आइजेबल गैलनी, एवलिन जिलेनी की जो मदर हैं, उन्होंने भी आइजेबल जिलेनी ने भी नोटिस कर लिया। अब देखिए केवल यहाँ पर ही इनका नेम आया होगा, नेम आया है इस चैप्टर में, तो आपको ये ध्यान रखना उनकी मदर का नाम क्या है, आइजेबल जिलेनी। तो उनकी मदर ने ये बात नोटिस करी कि जब उसका नाम बुलाया गया पियानो के लिए, पियानो बजाने के लिए, तब वो नहीं आई। फॉर क्वाइट अ वाइल, कुछ समय के लिए Evelyn manage to conceal her growing deafness from friends and teachers. Conceal का क्या मतलब होता है, हाइड करना। काफ़ी टाइम तक एवलिन ने कोशिश करी थी कि अपनी डीफ डेफनेस, जो उसका ना सुनना है, यानी वो सुन नहीं सकती, इस कमी को वो अपने टीचर्स और दोस्तों से छिपाए रखे। बट बाय द टाइम, लेकिन टाइम का क्या है, लेकिन टाइम के साथ साथ she was eleven, जब वो इलेवन की थी, हर मार्क्स हैड डेट्रॉइड, उनके जो मार्क्स थे वो घट रहे थे, घट गए काफ़ी हद तक। And her head mistress urged her parents to take her to a specialist. तो जो उनकी स्कूल की हेड मिनिस्ट्रेस थी, तो उसने उनके पेरेंट्स के लिए, एवलिन के पेरेंट्स को रिक्वेस्ट किया कि आप इसे एक स्पेशलिस्ट के पास लेकर जाइए। इट वॉज देन डिस्कवर्ड, तब ये डिस्कवर्ड किया गया that her hearing was severely impaired as a result of gradual nerve damage. उनका ना जो नर्व सिस्टम था, जो नर्व डैमेज हुई हैं वो धीरे धीरे हुई हैं, क्योंकि उन्होंने पहले देखा, अब देखिए बच्चे ये छोटा था तो उसे ये लगा होगा कि अब मैं नहीं सुन, अगर मुझे नहीं आ रहा तो मम्मी पापा परेशान हो जाएंगे, कुछ भी सोचा होगा, तो उन्होंने शुरुआत में बताया नहीं। अब यही धीरे धीरे करते करते वो बड़ा रूप ले लिया और उनकी फिर वो कम्प्लीटली डेफ बन गई। ये प्रॉब्लम थी, वरना आई थिंक वो सही भी हो सकती थी, क्योंकि हाँ सीवियरली इम्पेयर्ड हो गया और ग्रेजुअल नर्वस डैमेज। अब धीरे धीरे कोई चीज़ घटती रहेगी घटती रहेगी तो कभी ना कभी जाके तो बिल्कुल ज़ीरो हो जाएगी ना, तो ऐसे ही उनके साथ भी हो गया। They were advised that she should be fitted with hearing aids. तो उन्हें क्या कहा गया कि आप इन्हें हियरिंग हियरिंग एड्स पहना दीजिए, जो कान में कुछ मशीन लगाई जाती होगी कि थोड़ा बहुत तो सुन ही ले इंसान वो। And send to a school, और स्कूल भेजिए कौन सा, जो डेफ चिल्ड्रन के लिए होता है। एवरीथिंग सडनली लुक्ड ब्लैक। अब एवलिन को, ये सेंटेंस एवलिन ने कहा है, एवलिन ने कहा कि उसी टाइम मेरे लिए सब कुछ काला हो गया था। Everything suddenly looked black black black, सब कुछ अब काला दिख रहा था मुझे, क्योंकि अब इसका क्या मतलब है, अब उन्हें ऐसा लग रहा था मेरी ज़िंदगी में अब कुछ बचा ही नहीं है।
But Evelyn was not going to give up लेकिन एवलिन हार नहीं मानने वाली थी, उन्होंने हार नहीं मानी। She was determined to lead a normal life लेकिन उन्होंने डिटरमाइन किया, उन्होंने निश्चय किया कि वो एक नॉर्मल लाइफ ही जिएंगी। And pursue her interest in music और अपना जो म्यूज़िक के लिए इंटरेस्ट है उसे कंटिन्यू रखेंगी, उसे बंद नहीं करेंगी अपने डेफनेस की वजह से, कंटिन्यू रखेंगी चाहे कुछ भी करना पड़े उन्हें। One day she noticed a girl playing a xylophone and decided that she wanted to play it too. एक दिन उन्होंने देखा कि एक लड़की जाइलोफोन बजा रही है। देखिए ये होता है जाइलोफोन, इसे वो बजा रही, क्या होता है a musical instrument with row of wooden bars of different length. देखिए डिफरेंट डिफरेंट लेंथ की वुडन बार्स होती हैं, इन्हें बजाया जाता है इन दो लकड़ियों से ऐसे कट कट टक टक करके, तो ये होता है जाइलोफोन। तो एक दिन उन्होंने देखा कि एक लड़की जाइलोफोन बजा रही है, तो उन्होंने उस टाइम सोचा कि हाँ मुझे, उन्होंने डिसाइड कर लिया कि मुझे भी अब जाइलोफोन बजाना है। Most of the teachers discouraged her, काफ़ी टीचरों ने उन्हें, जो टीचर्स थी उन्होंने मना किया, डिस्करेज किया, उन्हें करेज इनकरेज नहीं किया, उन्हें डिस्करेज किया कि नहीं तुम नहीं कर सकती, तुम तो डेफ हो, ऐसे करके। Her but to encouraged her but to मो सॉरी मैं टू बाद में पढ़ दिया, बट परकुशनिस्ट, अब देखिए यहाँ पर आए हैं, पढ़ लेते हैं यहाँ से। Most of the teachers discouraged her, काफ़ी टीचरों ने उन्हें डिस्करेज किया, लेकिन percussionist Ron Forbes spotted her potential, लेकिन रॉन फॉर्ब ने देखा कि ये लड़की बहुत मन से सीखना चाहती है, ये डिटरमाइंड है कि मुझे कुछ करना है म्यूज़िक में, तो इन्होंने ही केवल इनका साथ दिया था रॉन फॉर्ब्स ने, और किसी भी टीचर ने इनका साथ नहीं दिया। केवल यही इनका जो स्ट्रगल था म्यूज़िक के लिए, केवल वही जानते थे, मतलब जानते तो सब थे लेकिन केवल इन्होंने ही हेल्प करी कि इनकी कि तुम सुन, क्योंकि तुम सुन तो नहीं सकती लेकिन तुम फील कर सकती हो म्यूज़िक, तो तुम ड्रम, इन्होंने ड्रम से शुरुआत की थी कि क्योंकि ड्रम से, ड्रम में ज़्यादा वाइब्रेशन होती है तो वाइब्रेशन को तुम फील करो, उसके अकॉर्डिंग अपने नोट्स तुम तैयार करना, जो भी म्यूज़िक नोट्स होते हैं वो। He began by tuning two large drums, उन्होंने कैसे स्टार्ट किया इनकी ट्रेनिंग, दो लार्ज ड्रम, काफ़ी बड़े बड़े ड्रम इन्होंने ट्यून करना शुरू करे, बजाने शुरू करे। टू डिफरेंट नोट्स, अलग अलग नोट्स पे बड़ा ड्रम, दो बड़े बड़े ड्रम लिए, एक किसी नोट पे चलाए, एक दूसरा किसी और नोट पे। Don't listen through your ears, वो बोलते तुम अपने कानों से मत सुनो क्योंकि कानों से तो तुम सुन ही नहीं पाओगी, या फिर हियरिंग एड्स की वजह से शायद थोड़ा बहुत आए लेकिन पूरी तरीके से तुम्हें नहीं आएगा, तो तुम अपने कानों से मत सुनो। ही वुड से, ऐसा उन्होंने कहा। Try to sense it some other way, उसे सेंस करो, उसे फील करो कुछ अलग तरीके से, चाहे उसे वाइब्रे, उसे वाइब्रेशन, यानी वो क्या कह रहे हैं, उसे कुछ फील करो, कैसे फील कर पाएंगी, वाइब्रेशन से ही कर पाएंगी।
Says Evelyn he would try try to sense it other ways. Says Evelyn, अब अब बोल रही हैं Evelyn, suddenly I realise I could feel the higher drum from the waist up. अब उन्होंने देखा कि वो हायर ड्रम जो और ज़्यादा बड़ा वाला, सबसे बड़ा ड्रम होगा, बड़े वाले ड्रम की जो आवाज़ है उसे वो कैसे सेंस कर पा रही हैं, बड़े नोट्स को कैसे सेंस कर पा रही हैं, उसकी जो वाइब्रेशन है वो उनकी वेस्ट अप जो कमर से ऊपर वाइब्रेशन जा रही है वो हायर ड्रम की निकली, और जो लोअर और जो वेस्ट से लोअर जा रही है नीचे है वाइब्रेशन वो किसकी है, लोअर ड्रम की, लोअर ड्रम की वेस्ट डाउन से जा रही है, और जो बड़ा ड्रम है उसकी वेस्ट अप से जा रही है vibration. Forbes repeated the exercise. Forbes ने, जो फॉर्ब है उन्होंने बार बार ये एक्सरसाइज रिपीट करी, ड्रम बजाए ताकि उसे पता चल सके कि हाँ मैं म्यूज़िक सेंस तो कर ही सकती हूँ। And soon Evelyn discovered that she could sense a sense certain notes in different parts of her body. फिर एवलिन को एहसास हुआ कि हाँ वो जो नोट्स हैं, कुछ नोट्स को अपने डिफरेंट अलग-अलग बॉडी पार्ट से सेंस कर सकती है, महसूस कर सकती है। I had learn to open my mind and body to sound and vibration. मैंने फिर सीख लिया कि मैं साउंड और वाइब्रेशन को कैसे अपने आ, कैसे मैं फील कर सकी, क्या, कैसे मैं फील कर सकती हूँ। The rest was sheer determination and hard work. और फिर जो मेरी ये सक्सेस निकली वो किसका नतीजा थी, मेरा बार बार प्रैक्टिस करना, मेरा हार्ड वर्क, इससे मैं काफ़ी अच्छी बन गई थी उसमें। तो फ्रेंड्स इसका जो आगे का पार्ट है वो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो आज की वीडियो में हम, हमने कौन, कौन, आज की वीडियो में हमने थर्ड तक कंप्लीट कर लिया, नेक्स्ट वीडियो में हम फोर्थ पार्ट से कंप्लीट करेंगे, स्टार्ट करेंगे। तब तक के लिए bye, take care, stay home, stay safe, thank you. Please हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Thank you.